सर्दियों में बहतीन सुपरफूर्ट गाजर का हलवा खाने के जाने पाँच शांदार स्वास्तेलाब गाजर सर्दियों के मोसम की पसंदिदा सब्जी है जो महत पुन पोशक तत्वों से भरी होती है गाजर खाने के फाइदे कें कमाल के हैं गाजर बीटा केरोटिन में सिर्मत है जो यूवी किर्णों को अवरुद करके तप्चा को हल्दी रखने में मदद करता है और आम तोर पर सर्दियों के दोरान सक्रिये होते हैं जानेंगे गाजर के हलवे को खाने का पहला फायदा गाजर में विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K और फाइबर से भुर्पूर इनके कें सुवस्ते लाब होते हैं गाजर में विटामिन A आपके द्रश्टी में सुधार करता है इसमें ल्यूटिन, लाइकोपीन और पोटो प्रोटेक्टिव पोशक्तत होते हैं जो कहीं स्वास्ते समश्याओं को दूर रखने में मदद करते हैं इसी के साथ जानेंगे गाजर के हलवे को खाने का दूसरा फायदा दूद गाजर तेयार करने का एक अभिन अंग है दूद मिलाने से हलवे के पोशिन की मात्रा बढ़ जाती है फिर अगर आप नट्स में टॉपिंग पसंद करते हैं तो आप कुछ प्रोटीन और एंटी ऑक्सिजेंट प्राप्त कर सकते हैं हलवे में दूद डालकर पकवान में केलसेम और प्रोटीन मिलाया जाता है काजू और इस हलवे में प्रोटीन और एक्सिजेंट को जोड़ते हैं इसी के साथ आप बताएंगे हम तीसरा फायदा घी में बहुत सारे अच्छे वसा होते हैं जो आपके सरीर को दड़ से निबटने और महतपूर अंगो को पोशन देने के लिए आवशक होते हैं जबकि घी सूपर हलदी है अगर आपको इसका स्वाद पसंद नहीं है तो आप इसकी जिंगे अनसल्टेट बटर का इस्तमाल कर सकते हैं गाजर का हलवे में घी भी कुछ लोग डाल कर बनाना पसंद करते हैं गाजर की हलवे को खाने का चोता फायदा बहुत ही महतपूर्ण है गाजर का हलवा आपके इम्मिनिटी सिस्टम को बढ़ावा दे सकता है गाजर में विटामिन ए आपकी प्रती रक्षा को बढ़ाता है और इस प्रकार सकरमन को दूर रखने में मदद करता है जो कि अभी हमें चाहिए गाजर का हलवा में कई पोशक दित्व एक साथ मिलते हैं जिससे यह एक इम्मिनिटी बूस्टर बन सकता है इसी के साथ साथ गाजर के हलवा इसकिन के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है हमेशा मोस में खाद पतार्दों का सेवन करना चाहिए उधारन के लिए हम तवच्चा को यूवी किर्णों से बचाने के लिए सरदियों में संस्क्रीम लगाते हैं गाजर में बीटा केरोटीन होता है जो यूवी किर्णों को रोक कर तवचा की मदद करता है